वन प्लस नाइन ब्रो डिवाइस के कुछ एसेसरिज मेरे पास आ चुके हैं जो कि हमारा यहां पर यहां पर यूवी टेंपर ग्लास है जो कि गेर वाले डॉट कॉम से है जो आया है अभी फिलाल और यह परफेक्ट फिटिंग वाला है क्योंकि मैंने इसे और इसे आपके दे यूट यूट से नुट हो जाता है तो आप देख लेना या फिर आप दोनों भी यूज कर सकते हो तो मैं यहां पर इस सपर जो बैकर सकसिन अप्लाई करने वाला हूं साँसा कर साल्ठिंपर आगेस तो बाइलिंग आपको मिलेगा अुश्यूशन में और यह ब्रोडमजिन परना पड़ेगा और फिर से अप्लाई करना पड़ेगा तो इस समय मैं आपको फिर से वीडियो दे दूँगा बट यह भी फिलाल मैं अप्लाई नहीं कर रहा लेकिन यह काफी मुझे अच्छा लगा और यह पे मैंने कस्टम नाम भी डलवाया है आप चाहँ तो डलवा सकते करके और यह है हमारा BGMI यानि PUBG का जो कि मैं अपने OnePlus पर अप्लाई करने वाला हूँ क्योंकि मैं गेमिंग थोड़ा उस पर ज्यादा करता हूँ यही इस वार ट्राई करते हैं और बहुत सारे आपको इसकीन मिल जाते हैं आप इनके साइट पे विजिट कर सकते हैं और साथ यहां पर गेर वाले पर अलगल आपको टेंप गलास हर एक कटेगरी के आपको मिलेंगे और बैक कर और अगरा तो आप इनके साइट पे विजिट करके जो भी डिवाइस का चाहिए वह आप बाई कर सकते हो तो चलिए देखते हैं अप्लाई का पूरा प्रोसेस सबसे पहले मैं यहां पर बैक स्कीन अप्लाई करने वाला हूँ उसके लिए हमें हैं जो क्लीन करना पड़ेगा तो पहले इसे बैक पैनल को क्लीन कर लेते हैं अच्छे तरीके से यहाँ पर clean हो चुग है proper तरीके से और सबसे पहले हम यहाँ पर जो भी हमारे पास screen है जिस वीडियो ऐसे आप apply करो जैसे कि मैं 9 pro पर कर रहा हूँ जहाँ पर सबसे जाड़ा cut होगा सबसे पहले आप उसे match करना उसके बाद बाकी अदर cut auto आपके match हो जाएंगे आप यहाँ तो camera से pick कर सकते हैं या फिर bottom से कि कोई दोनों जगा cut अच्छे खासे हैं तो जैसे ठीक लगे वैसे आप pick कर लेना सबसे पहले क्या करें हम इसे जो बाहर निकाल लेते हैं इस तरीके से अब यहाँ पर apply करना सुरू करेंगे इस तरीके से हो गया यहाँ पर apply जो कि सिर्फ से यहाँ बैक पैनल पर हुआ है अब हमें यहाँ पर cut को match करना है कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पर matching करनी है अच्छे तरीके से थ्वास अगर आपको आगे पिछे दिखाई देता है ता आप इसे थ्वासा खीच सकते हो उसके अप्लाइब कर लेना तो यहाँ पर यह अप्लाइब हो चुका है प्रोपर बट अभी देख से तो यह सारे बाहर आ रहे हैं यहाँ पर आपको जड़ोत है हेर ड्रोयर के या होट गर्ण की जो कि हलका फुलका यहाँ पर आप देना परेगा मेरे पास यह दोनों नहीं है तो मैं थोगा घ्रेलो जुबार बगरा करता हूं और इसे फीट करके आपको दिखाता हूं कि कैसा लुक है जो यहाँ पर हमें दिखाई देता है और आप चा होली सही लगा फिटिंग के मामले में और एक अच्छा सा लुक भी लग रहा है बट बहुत सारे लोगों को पसंद नहीं आए तो अलग अलग अप्शन आपके पास अवेलेवल है आप जैसा चाहो वैसा आप यहाँ पर यूज कर सकते हो मर्जी आपकी होगी क्योंकि मैं अ उस पे कैसे अप्लाई करना है यह भी ठीक है मैंने यहाँ पर अभी टेमपर गलास के जगह नहीं मिला था तो अप्लाई कर रखा था एक नॉर्मल सा मार्किर से लिएके लोकल सा स्कीन जो कि बहुत जल्दी स्क्रेच आ जाता है और साथ यह भाई हमारे हाथ पर बहुत अल यह भाई कर लेंगे ताकि कोई भी डॉस्ट ना रहे है यहाँ पर कुछ पाउच मिल जाते हैं इसके अंदर जो कि एक क्लीनर है और बाकि डॉस्ट इमूफर वगेरा है तो इसी इसका यूज करते हुए क्लीन करना है यहाँ पर क्लीन हो चुका है और क्लीन होने के बाद आपका डॉस्ट रिमूब हो जाएगा और फिंगर के कोई भी निसान आपके जो डिस्प्ले पे नहीं आएंगे अब यहाँ पर आपको क्लीन करने को यहाँ कुछ बातों का ध्यान दखना है बहुत जाता अगर आप कोई भी सर्फेस जहां पर यह अप्लाई कर रहे है तो हाँ अपना जो स्पीकर है ना उस पे कुछ डाल देना ताकि जब भी आप टेमपर गलास अप्लाई करो इसका गुलू आपके स्पीकर के अंदर न जाए इससे आपके ऑडियो में थोड़िवूत कमी आ सकती है स्पीकर बंद हो सकता है यहाँ पर यह जो स्टिकर दियेगे गुलू अंदर ना जाए यहाँ पर मैंने इससे अपलाई कर दिया सिर्फ उस इसने स्पीकर को पक रहा है और कुछ भी नहीं है अब यहाँ पर हम गुलू को डालेंगे फोन को हलका होल्ड रखना है ताकि आप खुद से अजिश्ट कर सको मैनवल की गुलू कहीं गिर तो नहीं रघ रहा है तो यहाँ पे हमारा सारा है जो गुलू आ चुका है इसके उपर अब यहाँ पर आपको हलकर से फोन को छोड़ना है और देखना है कि कहीं साइड में तो नहीं जादा अगर नहीं जादा है तो ठीक है अदो आप खागच वरे नीचे लगा दो ताकि सारा गुलू आपका डिस्प्लेय पे रहें अब यहाँ पर इसका है जो लेयर नीचे का रिमूब करेंगे और इसे अच्छे से अपलाई करेंगे सब कुछ मिक्स करके यहाँ पर इसे आगे-पीछे करके अजिस्ट कर सकता है अगर प्रोपर अजिस्ट नहीं हुआ है तो क्योंकि यहाँ पर जब तक आप इस पर यूवी लाइट नहीं डालते है यह आपका जमता नहीं है तो इस तरह किसे प्रोपर अब हो चुका है हमारा 6 और देखना यह है कि कहीं पर air अगर तो नहीं न आपको दिखाई दे रहे हैं तो अगर air होते हैं तो आप दबा दबा के side में कर लेना और glue पूरा proper display पे आना चाहिए अब यहां पर कोई भी bubbles नहीं है और यह proper अब यहां पर apply हो चुका है अब क्या है ज़रूरत हमें UV light इसके उपर डालने के ताकि यह जम सके तो इसे connect करना है आपको अपने phone के charger से जो कि आपके phone के साथ मिला होगा या कोई other भी आप यूज कर सकते हो और यह type C को support करता है तो यहां पर इस तरीक से light आएगी आपको धीर धीरे करके इसे आगे पीछे करना है और पूरा यहां पर कुछ देर तक हम से कम 10 मिनिट अग आप कर सकते हो ताकि यह glue हमारा सुख सके और display हमारा permanent है यहां पर fix हो सके temper glass के साथ तो यहां पर भाई सब कुछ finally apply हो चुका है अच्छे तरीके से perfect तरीके से और यहां पर हमारा जो fingerprint है वो आपका है जो proper काम कर रहा है यहां पर आपको कोई भी दिक्कत नहीं आती और आभी फिलाल मैं यहां पर customer room यूज कर रहा हूं क्योंकि अक्सर मैं customer room के वीडियो देता रहता हूं तक आपको चाहिए आप चेक आउट कर लेना playlist वगेरा और यहां पर आपडिक से तो कोई भी bubbles हो गया देखने को नहीं मे हैं without किसी help के खुद से यह साथ चीज़ आप apply कर सकते हो वीडियो अच्छा लगा तो like कर देना और हां एसे सरे चाहिए तो link मिलेगा decision में आप वहां से browse करके जो भी पसंद आता है वो buy कर सकते हो या फिर आप local shop से buy कर सकते हो मर्ची आपके आप बिल्कुली free हो कहीं से भी लो आपकी मर्ची होगी ठीक है thanks watching bye